Structure वो चलेगा नहीं। और मेरे ख्याल से इसकी डिबेट जो पार्लियामेंट में होगी तो आप सुनेंगे कि इसका, यानी देखिए ना, अगर एक सरकार गिर गई टिल the next election वो प्रेसिडेंट रूल के अंदर आ जाएगी, तो ये कैसे चलेगा? अब हमें समझाएं पहले ये पार्लियामेंट में what do they mean by one this thing, how will they keep the federal structure, वो कैसे रखेंगे कायम। चलिए आगे।
जी फारूक साहब, ये बताएं कि कश्मीर में जो है सर भाजपा ने क्लेम किया है कि वो जल्द ही फूल खिलेगा वहाँ पे, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? और साथ में ए आई पी कितनी बड़ी आपके लिए एक मतलब कि चुनौती बन के उभर आई है?
कोई चुनौती नहीं बन गई है, इनके गलत ये उन ख्याली पुलाव पका रहे हैं और उसमें मैं क्या कह सकता हूँ।
फारूक साहब, ये जो जम्मू में जिस प्रकार से स्वीप चल रही है, बोल रहे हैं भाजपा जो है स्वीप करेगी जम्मू की सारी चीज़ों पर, तो एन सी कहाँ देखती है अपने आप?
देखिए पहले वो देखेंगे ना कि कौन स्वीप करता है। मुझे ये बताइए, इन्हें जम्मू के लिए क्या किया? न जम्मू के लोगों को नौकरियां, न जम्मू के लोगों को कोई ठेके, सारे बाहर से लाए हैं, मजदूर भी बाहर से लाए हैं। इनने जम्मू के लिए किया क्या जिसके वजह से ये कह सकता है कि हमने कुछ अच्छा किया? कोई सेक्रेटेरिएट में जाइए और देखिए कितने जम्मू के वहाँ पे आपके अफसर हैं, देखिए ज़रा, डी सी बाहर के, एस एस पी बाहर से। क्या जम्मू के लोग इतने बेवकूफ़ हैं कि वो इस काबिल नहीं है? सत्तर साल इस रियासत को चलाया। ये जम्मू के लोगों को सोचना पड़े, उनकी ज़मीनें जा रही हैं। हुँ? कौन सा कारखाना बाहर से आया जो यहाँ के लोगों को काम दे सकता है? तो पूछिए लोगों से। महंगाई का आलम देखिए वो क्या है। और ये अगर कहते हैं कि जम्मू को स्वीप करेंगे, किस तरह करेंगे? क्या इन्हें जम्मू के दिलों को जीता है? आई I T बनाया, हाँ, कितने हैं वहाँ पे हमारे बच्चे जो पढ़ रहे हैं, कितने हैं वहाँ प्रोफेसर्स जो जम्मू के हैं? उसका जवाब दें। बनाना तो बहुत ठीक है, आपने बहुत बड़ी अस्पताल बना दी, एम्स बनाया, कहाँ है वो? कौन सा चीज़ वहाँ चल रही है? आज भी हमारे लोगों को लुधियाना, चंडीगढ़, दिल्ली जाना पड़ता है। तो क्या फ़ायदा क्या हुआ जम्मू को, ये जो चिल्ला रहे हैं? और फिर आतंकवाद क्या ख़त्म हो गया? आतंकवाद तो जम्मू में बढ़ गया है। क्या चाहिए इनको?
फारूक साहब, उन्होंने बोला है कि तीन फैमिलीज जो हैं इसने कश्मीर का, jammu kashmir का जो है सत्यानाश किया है, इसके बारे में क्या कहेंगे?
अगर सत्यानाश किया होता, मुझे ये बताइए, ये आतंकवादियों को कंधार कौन ले गया? हुँ?
रुबैया सईद के लिए जो पांच को छोड़ना पड़ा वो किसने किया, किसने दबाव डाला? मैंने इनसे कहा था मत करिए। आज वही लोग पाकिस्तान से ये सारा चला रहे हैं। मैंने इनसे कहा था कि इन लोगों को आप छोड़ रहे हैं, ये ही हमारे बर्बादी का आलम होगा। सुना इनने? और फिर हम पे आरोप लगाते हैं, कांग्रेस पे और हम पे। शुक्र कीजिए कि नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस नहीं होती तो हम पाकिस्तान का हिस्सा होते। मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट थी, जाते उधर को। उसके बजाय हमने गांधी का रास्ता इख्तियार किया, नेहरू का इख्तियार किया, और उसी हिंदुस्तान को हम देखते हैं जिसमें सब लोग बराबरी से रह सकें, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, जो भी है बराबर रहे। नफ़रत का जो इन्हें दरवाज़ा खोल रखा है, उस नफ़रत के दरवाजे को बंद करना है। और राहुल जो कहता है ना कि नफ़रत की दुकान को बंद करना है और मोहब्बत की दुकान को शुरू करना है, मैं तो ये कहता हूँ कि हमें नफ़रत की गाड़ी को डुबोना है और मोहब्बत की गाड़ी को सारे भारत में भेजना है। हम भारत का ताज है और भारत के ताज से ही वो सूरज निकलेगा।
डॉक्टर साहब, आप कांग्रेस और N सी अलायंस में तीन सौ सत्तर बहाली की बात कर रहे हैं।
सब फर्स्ट first phase की इलेक्शन हुई है।
पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने भी कहा है कि हम कांग्रेस और एन सी के साथ खड़े हैं। किस तरह से आप देखते हैं?
भैया पाकिस्तान क्या कहता है मुझे क्या पता है, मैं पाकिस्तानी तो हूँ नहीं, मैं भारत का एक बाशिंदा हूँ।
फारूक साहब, असेंबली इलेक्शन हुआ है तो कितना आ,
बहुत अच्छा है। आठ तारीख का इंतज़ार कीजिए, आठ तारीख को सब दूध का दूध पानी का पानी आपके सामने आ जाएगा।
फारूक साहब, अगर एन सी सरकार बनाती है तो स्टेटहुड के लिए सबसे पहले क्या किया जाएगा?
मैंने दो चीज़ें करूँगा। पहले मैं दरबार वापस लाऊंगा। उस दरबार मूव से हम दोनों को नुकसान हुआ है। दरबार मूव महाराजा पागल नहीं थे। दरबार मूव जब करते क्यों करते थे? सर्दियों में यहाँ काम होता था, लोगों के पास जाते थे, सारे जाते थे, एक रिश्ता था जम्मू का और कश्मीर का, उस रिश्ते को इसने तोड़ दिया। गर्मियों में वहाँ आते थे और मेहनत से हमारे यहाँ काम करते हैं क्योंकि हमारा सीज़न बहुत छोटा है। उस दरबार मूव को वापस लाना है। आप जाइए पूछिए जम्मू के लोगों को कितना नुकसान जम्मू को हुआ है जब से दरबार मूव बंद हो गया है।